नमस्कार दोस्तों, अभी अभी जो आपने वीडियो देखा, it was basically PRALAY missile, PRALAY ballistic missile जो कि सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है DRDO के द्वारा, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ये आप देख सकते हो, India successfully test short range ballistic missile PRALAY. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि जब हम बात करते हैं शॉर्ट रेंज की तो यहाँ पर कितनी इसकी रेंज है, क्या फीचर्स हैं इसके अंदर। रिसेंटली यहाँ पर भारत ने एक और मिसाइल टेस्ट किया था, वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहाँ पर, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। आज की बात है भारत ने जो मेडन टेस्ट है, क्योंकि आपने देखा होगा जब भी कोई जो मिसाइल इंडक्ट किया जाता है सेना के अंदर तो मिसाइल इंडक्ट करने के पहले बहुत सारे टेस्ट होते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर PRALAY missile की हम बात कर रहे हैं, ये आपका पहला टेस्ट है, मेडन टेस्ट है। अभी आगे चलकर और कई सारे टेस्ट किए जाएंगे। अब जब मैं बात करता हूं Ballistic Missile की, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि इसकी जो ट्रेजेक्ट्री है वो कुछ इस तरह आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली क्या होता है कि ये हमारे एनवायरनमेंट में ऊपर जाता है और फिर ग्रेविटी का इस्तेमाल करते हुए काफी तेजी से यहां पर आप ड्रॉप होता है, ये आप देख सकते हो। और जहां तक क्रूज मिसाइल की बात है तो ये काफी ज्यादा नजदीक होता है अर्थ सरफेस के पास, यहां पर आप देख पाओगे ये काफी नजदीक होता है। तो क्रूज मिसाइल को डिटेक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि लो लो आपका एल्टीट्यूड पर जाता है, लेकिन Ballistic Missile जैसा कि आप देख सकते हो काफी हाई एल्टीट्यूड तक जाता है ये, तो इसको थोड़ा सा ट्रेजेक्ट्री इसकी ट्रैक की जा सकती है एनिमी कंट्री के द्वारा। लेकिन इस PRALAY missile के अंदर कुछ नए फीचर्स हैं जिसकी वजह से यहां पर थोड़ा सा एनिमी कंट्री को मुश्किल हो सकता है। और ये सारी जो टेस्टिंग है, आपको पता है मिसाइल की टेस्टिंग जो उड़ीसा में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड है, ये आप देख सकते हो भितरकनिका नेशनल पार्क, उसी के पास आपको देखने को मिलेगा, वहीं से इसकी सारी टेस्टिंग की जाती है। जो आपका इसरो के द्वारा सैटेलाइट वगैरह लॉन्च किया जाता है वो ध्यान रखना है आपको, श्रीहरिकोटा वो आंध्र प्रदेश में है। यहां पर हम जब बात करते हैं उड़ीसा में, यहां से मिसाइल की टेस्टिंग की जाती है। और ये सब कुछ डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बनाया गया। और इसकी रेंज आप देख सकते हो 500 किलोमीटर तक है, करीब 150 से लेकर 500 किलोमीटर तक का जो डिस्टेंस है वो ये आपका कवर कर सकता है, एरिया कवर कर सकता है। और इसके अंदर जो वॉर हेड है वो 1 टन का वॉर हेड इसमें ले जाया जा सकता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। अब जहां तक इसके एक्यूरेसी का सवाल है, बताया गया है कि जो भी डिजायर्ड क्वासाई बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री थी, मतलब जो ट्रेजेक्ट्री होनी चाहिए वो आपका इसके द्वारा अचीव किया गया है इस पर्टिकुलर टेस्ट में। हाई डिग्री एक्यूरेसी ऐसा बताया गया है और इसकी वजह से कंट्रोल, गाइडेंस, मिशन एल्गोरिथम जो भी कुछ अचीव करना था वो यहां पर DRDO ने अचीव किया है। इसके अलावा जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने ये भी बताया कि जितने भी सब सिस्टम होते हैं उसने भी सेटिस्फैक्टरीली परफॉर्मेंस किया है। और इसके अंदर जो सेंसर लगे हैं, डिप्लॉय किए गए हैं अक्रॉस ईस्टर्न कोस्ट वगैरह में, उसने इस पूरे ट्रेजेक्टरी को कैप्चर किया, इस पूरे इवेंट को कैप्चर किया और यहां पर देखने को मिला कि जो भी कुछ अचीव करना था इस मिशन के माध्यम से वो हो चुका है। इसके अलावा आप देख सकते हो इसके अंदर सॉलिड प्रोपेलेंट रॉकेट मोटर ये आपका फिट किया गया और इसके अलावा कई सारे नए टेक्नोलॉजीज आपको देखने को मिलेंगी। इसी अवसर पर यहां पर जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कॉम्प्लीमेंट किया DRDO को और कहा कि जिस तरीके से, जितने फास्ट ट्रैक डेवलपमेंट के तरीके से इस सरफेस टू सरफेस मिसाइल को यहां पर बनाया गया है, launch of a modern surface to surface missile, उसके लिए उन्होंने धन्यवाद दिया। इसके अलावा जो चेयरमैन है DRDO के डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, उन्होंने अप्रिशिएट का किया और ये कहा कि ये जो नया मिसाइल है इसके अंदर आपको मॉडर्न टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगा, जो कि हमारी आर्म्ड फोर्सेस को काफी ज्यादा जो नेसेसरी एक इंपीटस होता है वो देने की कोशिश करेगा। इसके अलावा अगर मैं आपको और फीचर्स के बारे में बताऊं तो इसमें खास बात यह है कि इसमें मोबाइल लॉन्चर के माध्यम से फायर किया जा सकता है। जैसा कि आपने वीडियो में देखा होगा, इस तरह से आपका मिसाइल लॉन्च हुआ था। तो ये आप देख रहे हो ना, ये आपका जो ट्रक है इसमें ये फिट होता है, तो ये मोबाइल लॉन्च आप कर सकते हो, कहीं पर भी काफी क्विकली ले जा सकते हैं। State of the art navigation system आपको मिलेगा, इंटीग्रेटेड एवियोनिक्स हो गया। इसके अलावा एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि इस पर्टिकुलर मिसाइल को डेवलप करने का जो अनुमति दी गई थी सरकार के द्वारा वो था मार्च 2015, तभी से यहां पर सैंक्शंस कर दिया गया था और करीब 333 करोड़ का बजट एलोकेट किया गया था। और फाइनली जाकर ये जो हमें चाहिए था प्रलय मिसाइल वो हम अचीव कर चुके हैं। और यहां पर यह भी बताया गया है कि इसमें जो व्हीकल इस्तेमाल किया जाएगा, ये जो व्हीकल है ना, पृथ्वी के बारे में आपने सुना होगा, Prithvi defence system ballistic missile defence programme के अंदर जो हमने बनाया था, उसी व्हीकल के तौर पर यहां पर प्रलय को भी डिप्लॉय किया जाएगा। और इसके अंदर एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि जो मैं आपको बोल रहा था कि जो एनिमी कंट्री है वो Ballistic Missile को ट्रैक कर लेता है, लेकिन इसके अंदर बताया जा रहा है कि जो टेक्नोलॉजी लगाई गई है इसकी वजह से जो एनिमी कंट्री का इंटरसेप्टर मिसाइल होता है, इंटरसेप्ट मतलब होता है कि सपोज मान लो हमने मिसाइल लॉन्च किया, इसको देखते हुए जहां पर हम लॉन्च कर रहे हैं तो एनिमी कंट्री रडार के माध्यम से फाइंड आउट कर लेगा और तुरंत दूसरी मिसाइल भेजेगा ताकि इसको डिस्ट्रॉय कर सके। लेकिन हमारे पास ये इस मिसाइल के अंदर ऐसी टेक्नोलॉजी है कि इंटरसेप्टर मिसाइल को भी ये डिफीट करके और जहां पर इसको वॉर करना है वो आपका कर सकता है, क्योंकि इसके अंदर एबिलिटी अगर आप देखोगे तो बताया जाता है कि मिड एयर में जाने के बाद वो अपनी ट्रेजेक्टरी चेंज कर सकता है और इसी की वजह से काफी केपेबल मिसाइल ये बताया गया है। तो ये सारे फीचर्स थे, जो भी कुछ था मैंने आपको बता दिया है, जो अभी मीडिया में इसके बारे में बताया गया है। और जाहिर सी बात है कि इसकी वजह से जो हमारी आर्मी है, आर्म्ड फोर्सेज हैं, उनको काफी अच्छी कैपेबिलिटी मिल जाएगी। इसके अलावा मैं आपको बताता हूं, recently nuclear capable Agni P missile, इसको भी अभी आप देख सकते हो एटीन्थ ऑफ December को फिर से टेस्ट किया गया था उड़ीसा कोस्ट से ही, और इसके अंदर two stage canisterised solid propellant मिलेगा। दो स्टेज आपको प्रोपेलेंट, अ, जो, जो फ्यूल है वो देखने को मिलता है और कैनिस्टराइज्ड है। कैनिस्टराइज्ड क्या होता है कि एक प्रॉपर कैनिस्टर के अंदर मिसाइल को रखा जाता है। इसकी वजह से क्या होगा कि काफी लॉन्गर पीरियड तक आपको इस, आप इसको स्टोर कर सकते हो, रेल और रोड के माध्यम से ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं ताकि क्विकली इसको डिप्लॉय किया जा सके। साथ ही साथ इसके अंदर एक और चीज मैं आपको बताता हूं, जो अग्नि पी मिसाइल है इसके अंदर जो कैपेबिलिटी है it is between thousand to two thousand kilometre और इसका जो वेट है it is half of Agni three. लेकिन इसके अंदर जो टेक्नोलॉजीज हैं वो आपको अग्नि फोर और अग्नि फाइव वाली देखने को मिलेगी और इसकी वजह से यहाँ पर जो एनिमी वॉरशिप है इंडो पैसिफिक रीजन में उसको भी ये टारगेट कर सकता है। तो डेफिनेटली आप कह पाएंगे कि इस पूरे जो भी मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया तो यहाँ पर DRDO के द्वारा बहुत सारे मिसाइल्स की टेस्टिंग की जा रही है और इसकी वजह से हमारे देश की जो कैपेबिलिटी है मिसाइल्स के मामले में वो लगातार बढ़ रही है। जाने से पहले काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, अक्टूबर के महीने की बात है, अभी दो तीन महीने पहले आपको बताना है कि कौन से देश ने एक हाइपरसोनिक मिसाइल जिसका नाम है सिरकॉन मिसाइल, इसको पहली बार टेस्ट किया था। चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज इसके स्टोरीज में डालता रहता हूं इंस्टा पे, वहां पर आप देख पाओगे। इसके अलावा अगर आप पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.